हाय एवरीवन, आज मैं आपके लिए बहुत ही टेस्टी, हेल्दी और न्यूट्रिशन से भरपूर मिठाई की रेसिपी लेकर आई हूँ। मिठाई और वो भी इतनी हेल्दी तो क्या बात है, छोटे और बड़े सभी खा सकते हैं। डाइट पर हो, वेट रिड्यूस करना चाहते हैं तब भी थोड़ी सी बाइट खा सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने 400 ग्राम खजूर लिए हैं और ये सॉफ्ट वाले खजूर हैं। इनको इस तरीके से हम इनके बीज निकाल देंगे। आप चाहें तो सीडलेस भी ले सकते हैं और अगर आपके पास जो खजूर हैं वो थोड़े से हार्ड हैं तो आप उसे 10 से 15 मिनट के लिए गर्म पानी में भिगो कर रख दीजिए ताकि वो सॉफ्ट हो जाएंगे और बाकी का सारा प्रोसीजर सेम रहेगा। और यहाँ पर मैंने इन खजूर के बीज निकाल दिए हैं। बीज निकालने के बाद इनका वेट 350 ग्राम है। वैसे थोड़ा सा ऊपर नीचे होगा तब भी चलेगा। अब यहाँ पर हम गैस पर एक कढ़ाई रख देंगे। इसमें हम एक कप फूल मखाने डाल देंगे और इन्हें लो टू मीडियम फ्लेम पर 2 से 3 मिनट अच्छे से भून लें जब तक कि अच्छे से क्रंची ना हो जाए। और ये देखिए, अगर मैं इन्हें क्रश कर रही हूँ तो ये आसानी से हो रहे हैं, तो समझ लीजिए कि ये हो गए हैं। अब इन्हें एक बड़ी परात में निकाल लेंगे। अब इस कढ़ाई में एक चम्मच देसी घी डाल देंगे और अब इसमें डालेंगे एक चौथाई कप बादाम और एक चौथाई कप ही काजू डालेंगे, एक चौथाई कप अखरोट यानी कि वॉलनट्स डाल देंगे। इन्हें भी लो टू मीडियम फ्लेम पर भून लेंगे। इस तरीके से ड्राई फ्रूट को हल्के से घी में जब आप फ्राई करते हैं या भूनते हैं तो इनका जो टेस्ट निखर कर आता है ना, वो एकदम लाजवाब होता है और साथ ही इसमें क्रंच भी बन जाता है जो बहुत टेस्टी लगता है। और ये देखिए, इनके ऊपर अच्छा सा कलर आ गया है, अच्छे से फ्राई हो गए हैं। तो बस अब हम इन्हें निकाल लेंगे। और अब इसमें थोड़ा सा घी बच गया है, इसी में ही मैं यहाँ पर एक चौथाई कप भुने हुए चने डाल रही हूँ और एक चौथाई कप ही इसमें भुनी हुई मूंगफली डाल रही हूँ। अगर आपके पास कच्ची मूंगफली है तो आप उसे पहले अलग से भून लीजिए और इन्हें भी हम लो टू मीडियम फ्लेम पर हल्का सा भून लेंगे। ये देखिए, जब ये भुन गए हैं तो इन्हें भी हम इसी परात में ही निकाल लेंगे। अब इस कढ़ाई में फिर से एक चम्मच देसी घी डाल देंगे। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक चौथाई कप पम्पकिन सीड्स, एक चौथाई कप सनफ्लावर सीड्स। अब इन दोनों ही सीड्स को हम पहले 1 से 2 minute low to medium flame पर भून लेंगे। अब इसमें एक चौथाई कप ओट्स डाल देंगे और 2 बड़े चम्मच पॉपी सीड्स यानी कि खसखस के दाने डाल देंगे और एक चौथाई कप नारियल जिसे हमने कद्दूकस कर लिया है इसमें डाल देंगे। ये सूखा नारियल है। और अब इन सभी चीज़ों को लो फ्लेम पर अच्छे से भून लेंगे। यहाँ पर आपको लगातार चलाना है। ये देखिए, 2 मिनट हमने इन्हें भून लिया है। अब इसमें एक चौथाई कप के करीब ही हम इसमें किशमिश डाल देंगे। जैसे मैंने इसमें यहाँ पर अपनी पसंद का ड्राई फ्रूट डाला है, आप चाहें तो इसमें अपनी पसंद का कोई और ड्राई फ्रूट भी डाल सकते हैं और ड्राई फ्रूट की क्वांटिटी भी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। कोई चीज़ अगर आप नहीं डालना चाहते तो उसे हटा सकते हैं, कुछ और डालना चाहें तो उसे डाल सकते हैं। ये बिल्कुल आपकी चॉइस है। और ये देखिए, तकरीबन 3 से 4 मिनट लगे हैं। ये सभी चीज़ें यहाँ पर अच्छे से भुन गई हैं। तो बस गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। और अब ये जो परात में हमने पहले चीज़ें निकाली थी इनको हम हल्का सा पीस लेंगे, यानी हल्का सा हमको इन्हें क्रम्बल करना है, बहुत ज़्यादा एकदम फाइन पाउडर नहीं करेंगे। इन सबको मैं यहाँ पर अगारो के फूड प्रोसेसर में डाल दूंगी और इसको बस ऑन कर देंगे। और ये देखिए, कुछ सेकंड्स में ही ये जो सारा ड्राई फ्रूट है हल्का सा दरदरा हो जाएगा। इसी काम को आप चाहें तो मिक्सर ग्राइंडर में कर सकते हैं, पर आप उसमें पल्स में ग्राइंड करें ताकि बहुत ज़्यादा फाइन पाउडर ना हो।
और अगर आप चाहें तो इसे मोटल पैसल में पीस सकते हैं या फिर चाकू से भी काट सकते हैं। और ये देखिए, हमने इन्हें जब दरदरा पीस लिया है तो हम इसे यहाँ पर इस परात में निकाल लेंगे। और इसमें से कुछ ड्राई फ्रूट के पीस अगर मोटे रह गए हैं तो हम उन्हें चाकू से काट लेंगे। और अब इसमें ही ये कढ़ाई वाला ड्राई फ्रूट भी डाल देंगे। अब इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच इलायची का पाउडर फ्लेवर के लिए और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब मैंने यहाँ पर ये साढ़े तीन सौ ग्राम जो खजूर लिए हैं, इसे भी मैं यहाँ फूड प्रोसेसर में डाल दूँगी और इसे ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए, बस कुछ सेकंड्स में ही इस तरीके से बिल्कुल डो जैसा तैयार हो गया है। आप चाहें तो इसे डायरेक्ट ड्राई फ्रूट में डाल सकते हैं या फिर इसे थोड़ा सा इसका और टेस्ट बढ़ाने के लिए मैं इस कढ़ाई में एक चम्मच देसी घी डाल दूँगी और इसमें मैं ये खजूर डाल दूँगी। इस तरीके से हल्का सा गर्म करने से एक तो खजूर काफ़ी सॉफ्ट हो जाता है और दूसरा ये ड्राई फ्रूट में बहुत अच्छे से मिक्स हो जाएगा। ये देखिए, थोड़ा सा सॉफ्ट हो चुका है, हल्का गर्म ही करना है, बहुत ज़्यादा हमें इसे भूनने की ज़रूरत नहीं होती है। और अब इसे इस ड्राई फ्रूट में डाल देंगे और ड्राई फ्रूट को इसके साथ अच्छे से मिक्स करते चले जाएंगे। ये देखिए, और ये जो मिक्सचर है थोड़ा सा मुझे ड्राई लग रहा है तो मैं इसमें यहाँ पर दो चम्मच देसी घी डाल रही हूँ। इसे डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसे स्किप कर सकते हैं। इस पूरे मिक्सचर को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये देखिए इसके लड्डू बहुत अच्छे से बन रहे हैं, तो समझ लीजिए कि इसमें प्रॉपर बाइंडिंग आ जाएगी। अगर आपको लगे कि इसमें अच्छे से बाइंडिंग नहीं हो रही है, ड्राई फ्रूट इसमें अच्छे से मिक्स नहीं हो रहा है, तो आप इसमें थोड़ा सा खजूर और ग्राइंड करके डाल सकते हैं। अब मैंने यहाँ पर एक ट्रे ले ली है और इसमें मैंने पेपर लगा दिया है। आप चाहें तो इसे घी से ग्रीस करके भी इसमें मिक्सचर डाल सकते हैं और इसमें ये सारा मिक्सचर ट्रांसफ़र कर देंगे और उसे ऊपर से अच्छे से टाइटली दबा देंगे ताकि अच्छे से सेट हो जाएगी। आप चाहें तो किसी कटोरी या गिलास से भी दबा सकते हैं, इसे सेट कर सकते हैं। और अब इसे गार्निश करने के लिए हम इसके ऊपर थोड़ा सा कटा हुआ पिस्ता डाल देंगे। इसे डालना भी बिल्कुल ऑप्शनल है। और अब इसे आधे घंटे के लिए चाहे तो फ्रिज में रख दीजिए या रूम टेम्परेचर पर छोड़ दीजिए ताकि अच्छे से सेट हो जाएगी। और ये देखिए बर्फ़ी हमारी यहाँ पर अच्छे से सेट हो गई है। तो बस पहले हम इसके किनारों पर इस तरीके से चाकू चला लेंगे ताकि जो है ये इस किनारे आसानी से छोड़ देगी। और अब इसे ट्रे को इस तरीके से पलट देंगे और ये देखिए इसे सीधा कर लेंगे। और ये बर्फ़ी बहुत अच्छे से सेट हो गई है। अब हम इसे छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। पीसेस आप इसमें अपनी पसंद से छोटे या बड़े रख सकते हैं। और जैसे मैंने इसकी बर्फ़ी सेट करी है, आप चाहें तो इसके लड्डू भी तैयार कर सकते हैं। इसी तरह के बहुत सारे लड्डू मैंने आपके साथ ऑलरेडी काफ़ी बार शेयर करे हुए हैं, आप मेरे चैनल पर चेक कर सकते हैं। और ये देखिए हमने इसे छोटे पीसेस में कट कर लिया है और देखिए कितने बढ़िया, कितने शानदार इसका कट आया है, बहुत ही ज़्यादा बढ़िया बने हैं ये। और अब मैं इन्हें प्लेट में इस तरीके से ट्रांसफ़र कर दूंगी। और फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए, क्योंकि इसी तरह की नई नई रेसिपीज़ मैं आपके लिए रोज़ लेकर आती हूँ। और इस मिठाई को आप एक महीने तक फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी, क्योंकि हमने इसमें ऐसा कुछ भी नहीं डाला है जो ख़राब होने वाला है। इसमें है सिर्फ ड्राई फ्रूट और खजूर, जिनकी शेल्फ़ लाइफ ऑलरेडी बहुत ज़्यादा होती है, और हमने इन्हें भून कर डाला है तो इसकी, इससे इसकी शेल्फ़ लाइफ और ज़्यादा बढ़ जाती है। और लीजिए हमारी पावर पैक बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, न्यूट्रिशन से भरपूर मिठाई बन करके तैयार है।
अगर आप वेट रिड्यूस करना चाहते हैं या फिर आप डाइट पर हैं तब भी आप इसका छोटा सा बाइट खा सकते हैं, बिल्कुल भी गिल्ट नहीं होगा क्योंकि ये बहुत ही हेल्दी है। तो आई होप कि आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना इसी तरह की और नई नई रेसिपीज़ देखने के लिए। अब मिलती हूँ एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए good bye, take care and thanks for watching.